नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIPLAV STOCKS में। तो आज एक बहुत ही अच्छे स्टॉक के बारे में बताने वाला हूं, तो वीडियो के साथ बने रहेगा, पता चलेगा आपको। Bajaj Finance Ltd के बारे में बताने वाला हूं, इसी स्टॉक का एनालिसिस करने वाला हूं। तो इसी स्टॉक का जो Shareholding pattern है, इस नेट प्रॉफिट है, इसके बाद सेल्स है, Balance Sheet, Chart, पूरी जानकारी मैं वीडियो में देने वाला हूं, तो बने रहेगा। और आपको पता है कि बहुत ही अच्छी कंपनी है और इस इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने पे आपका पैसा डूबने का बहुत चांसेस बहुत ही कम है। ऐसा नहीं है कि नहीं डूबेगा। कोई भी शेयर है, भी कोई भी कंपनी, ऐसा नहीं है कि कभी हर वक्त वो कंपनी प्रॉफिट में जाती रहेगी। तो चलिए सबसे पहले इसका Valuation देखते हैं। तो Valuation में मार्केट कैपिटलाइजेशन चार लाख तिरपन हज़ार आठ सौ पैंतीस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। दो का फेस वैल्यू है। ई पी एस यानी अर्निंग पर शेयर एक सौ बयालीस दशमलव इकतालीस का अर्निंग पर शेयर है। पी बावन दशमलव चौंसठ का पी है। सेक्टर पी अड़तालीस चालीस दशमलव सत्तावन का सेक्टर पी है। बुक वैल्यू सात सौ पंद्रह दशमलव पैंतालीस का है। Dividend yield percentage zero दशमलव सत्ताईस का Dividend यील्ड परसेंटेज है। तो Valuation तो अच्छा नज़र आ ही रहा है, शेयर अच्छा है, कंपनी अच्छा है, तो Valuation अच्छा नज़र आ ही आएगा ही। इसका चलेंगे इसके Shareholding pattern पे। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा चैनल ओनली एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियो बनाता है, तो एजुकेशन पर्पज़ पे ही लीजिएगा लीजिएगा वीडियो को, किसी भी स्टॉक का रिकमेंडेशन नहीं देते हम। इसके इसके Shareholding pattern पे चलते तो Shareholding pattern में जून दो हज़ार बाईस और मार्च दो हज़ार बाईस का डेटा है। तो सबसे पहले प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो दोनों ही क्वार्टर में सेम है, पचपन दशमलव छियासी परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास है। प्लस की बात करते हैं, प्लस शेयर वो तो जब प्रमोटर्स अपने शेयर गिरवी रखते हैं उसको प्लस शेयर कहा जाता है। तो प्लस शेयर आप देख सकते हैं पे जीरो जीरो है, यानी प्रमोटर्स ने अपने एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा है, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। और जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है फॉरेन इन्वेस्टर, इनकी जो होल्डिंग है मार्च दो हज़ार बाईस में बाईस दशमलव पचहत्तर परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास थे। वही जून दो हज़ार बाईस में इक्कीस दशमलव चौहत्तर परसेंट शेयर जो फॉरेन इन्वेस्टर के पास है। तो थोड़ा बहुत फॉरेन इन्वेस्टर ने अपनी होल्डिंग रिड्यूस किया, ना ना के बराबर, लगभग ना के बराबर नहीं, लगभग एक परसेंट जो है फॉरेन इन्वेस्टर अपना जो है होल्डिंग रिड्यूस किया। इसका दूसरे important investor mutual fund company, इनकी जो होल्डिंग है मार्च दो हज़ार बाईस में आठ दशमलव जीरो आठ percent share mutual fund companies के पास थे। वहीं जून दो हज़ार बाईस में आठ दशमलव चालीस परसेंट शेयर जो म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास है। अदर्स की बात करें तो जून मार्च दो हज़ार बाईस में ग्यारह दशमलव पचास परसेंट शेयर अदर्स के पास थे। वही जून दो हज़ार बाईस में बारह दशमलव बारह परसेंट शेयर जो अदर्स के पास है। तो फिर मेजोरिटी ऑफ शेयर होल्डर जो प्रमोटर्स है तो उन्हें प्रमोटर्स के सबसे ज़्यादा शेयर्स है और प्लस शेयर जीरो जीरो, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। और जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है फॉरेन इन्वेस्टर और म्यूचुअल फंड कंपनीज, इन दोनों ने इसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया, तो ये भी पॉजिटिव पॉइंट बनता है। तो Shareholding pattern को भी अच्छे मानेंगे, Valuation भी अच्छा था। इसके बाद इसके लास्ट थ्री क्वार्टर का रिजल्ट देखते हैं तो लास्ट थ्री क्वार्टर के रिजल्ट में जून दो हज़ार बाईस, मार्च दो हज़ार बाईस और दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का डेटा है। तो सबसे पहले सेल्स की बात करें तो सेल्स मार्च तो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में सात हज़ार पाँच सौ तेईस करोड़ का जो है सेल्स था, वही मार्च दो हज़ार बाईस में आके सात हज़ार छः सौ सत्रह करोड़ का सेल्स हो गया, यानी सेल्स इंक्रीज हुआ था मार्च के क्वार्टर में। और जून दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में जो सेल्स रहा आठ हज़ार एक सौ चवालीस करोड़ का रहा, तो ये भी इंक्रीज हुआ, यानी क्वार्टर बाई क्वार्टर कंपनी का सेल्स इंक्रीज होते हुए जा रहा है। तो ये बहुत अच्छी बात है कंपनी के लिए, quarter by quarter sales increase हो रहा है। नेट प्रॉफिट देखते हैं सबसे नीचे सबसे बॉटम में, तो क्वार्टर बाई क्वार्टर सेल्स तो इंक्रीज हो रहा था, नेट प्रॉफिट भी क्वार्टर बाई क्वार्टर इंक्रीज होना चाहिए। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में एक हज़ार नौ सौ तैंतीस करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वही जून दो हज़ार बाईस में दो हज़ार दो सौ सड़सठ करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो दिसंबर से मार्च में नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ, जैसे कि सेल्स इंक्रीज हुआ था। और जून दो हज़ार बाईस का जो नेट प्रॉफिट है दो हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ का है, तो ये भी इंक्रीज हुआ है। यानी क्वार्टर बाई क्वार्टर सेल्स और नेट प्रॉफिट दोनों ही कंपनी के इंक्रीज हो रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है कंपनी के लिए ग्रोथ करने के लिए। इसके बाद इसके Balance Sheet पे चलते तो Balance Sheet में यहाँ पे आप देख सकते हो मार्च दो हज़ार बाईस और मार्च दो हज़ार इक्कीस का डेटा है। तो सबसे पहले टोटल शेयर कैपिटल की बात करें तो मार्च दो हज़ार इक्कीस में एक सौ बीस दशमलव बत्तीस करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल था, वही मार्च दो हज़ार बाईस में एक सौ बीस दशमलव छियासठ करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल है। नेटवर्थ की बात करते हैं तो नेटवर्थ मार्च दो हज़ार इक्कीस में पैंतीस हज़ार नौ सौ अड़तीस दशमलव चौहत्तर करोड़ का जो है नेटवर्थ था, वही मार्च दो हज़ार बाईस में बयालीस हज़ार पचपन दशमलव अट्ठासी करोड़ का नेटवर्थ है। टोटल डेट देखते हैं कंपनी का और कर्जा कितना था। टोटल डेट मार्च दो हज़ार इक्कीस में निन्यानवे हज़ार आठ सौ पैंसठ दशमलव चौरासी करोड़ का टोटल डेट था, नहीं कर्जा था। और मार्च दो हज़ार बाईस में आकर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गया, एक लाख तेईस हज़ार चालीस दशमलव पच्चीस करोड़ का टोटल डेट यानी कर्जा है आपका तो दो हज़ार बाईस में। तो कंपनी का कर्जा बहुत है। कंपनी का जो रिजर्व है आप देख सकते हो रिजर्व भी उतना ज़्यादा नहीं है जितना कि आप देख सकते हो कर्जा कर्जा काफ़ी हाई है। तो इस बारे में कंपनी को ध्यान देना चाहिए, अपने कर्जे को रिड्यूस करना चाहिए। इसका तो इसका Chart पे चलते तो Chart में आपको बता दूं कि आज उन्नीस सितंबर है और आज का मार्केट जो अभी क्लोज हो चुका था, आज स्टॉक सात हज़ार पाँच सौ दो रुपये पचास पैसे पे क्लोज हुआ है, दो सौ अट्ठाईस रुपये चालीस पैसे ऊपर जाकर बंद हुआ, तीन दशमलव चौदह परसेंट आज इस स्टॉक ने जंप लगाया, यानी थ्री पॉइंट फोर्टीन परसेंट आज स्टॉक ऊपर जाके क्लोज हुआ है। पिछले पाँच दिन का परफॉर्मेंस देखता है तो पिछले पाँच दिन में पॉजिटिव रिटर्न दिया, वन पॉइंट फाइव परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, यानी एक दशमलव पाँच परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है और एक सौ सात रुपये अस्सी पैसे पिछले पाँच दिन में स्टॉक ऊपर गया है। पिछले एक महीने की बात करते हैं ये भी पॉजिटिव रिटर्न है, फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, पाँच दशमलव छः परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है और चार सौ रुपये तीस पैसे पिछले पाँच दिन पिछले एक महीने में स्टॉक ऊपर गया है। पिछले छः महीने की बात करें ये भी पॉजिटिव रिटर्न है, नाइन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट का, नहीं नौ दशमलव दो ट्वेंटी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और छः सौ बत्तीस रुपये दस पैसे पिछले छः महीने में स्टॉक ऊपर गया है। ईयर टू डेट देखते हैं तो ईयर टू डेट में भी पॉजिटिव रिटर्न है, लेकिन रिटर्न थोड़ा सा कम है। ईयर टू डेट का थ्री पॉइंट नाइन परसेंट का है, यानी तीन दशमलव नौ परसेंट का positive return year to date का है और दो सौ बयासी रुपये नब्बे पैसे ईयर टू डेट में स्टॉक ऊपर गया है। पिछले एक साल का रेट देखते तो ये फ्लैट ही मान के चलेंगे, zero point eighty one percent का पॉजिटिव रिटर्न यानी जीरो दशमलव इक्यासी यानी फ्लैट ही है और साठ रुपये पाँच पैसे पिछले एक साल में स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिख रहा है।
पिछले पाँच साल की बात करें तो ये अच्छा रिटर्न है, three zero two point eight six eight percent का पॉजिटिव रिटर्न है, तीन सौ दो दशमलव अड़सठ परसेंट का ज़बरदस्त पॉजिटिव रिटर्न पिछले पाँच साल का है। और पाँच हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये पैंतीस पैसे पिछले पाँच साल में स्टॉक ऊपर गया है। मैक्सिमम Chart देखते हैं, लॉन्ग टर्म देखते हैं, लॉन्ग टर्म में धमाकेदार और महा multibagger return देख सकते हो आप। दो हज़ार दो से दो हज़ार बाईस तक का रिटर्न लगभग बीस साल का Chart आपके सामने। तो इन बीस सालों में जो रिटर्न दिया one lakh thirty thousand three hundred seventy eight point two six percent का बहुत ही धमाकेदार पॉजिटिव रिटर्न है, यानी एक लाख तीस हज़ार तीन सौ अठहत्तर दशमलव छब्बीस परसेंट का बहुत ही अच्छा पॉजिटिव रिटर्न है। और सात हज़ार चार सौ छियानवे रुपये पचहत्तर परसेंट बीस सालों में स्टॉक ऊपर गया है। Chart पैटर्न आप देखते हैं, स्टॉक लिस्ट का एक ही ट्रेंड में ऊपर गया था, लेकिन यहाँ पे कोविड नाइन्टीन में जो लगभग दो हज़ार बीस के अराउंड आपको तो दो हज़ार बीस के शुरुआत में मार्केट काफ़ी ज़्यादा नीचे चला गया, तो उस वक्त ये स्टॉक काफ़ी नीचे चला गया था और वहाँ से स्टॉक बाउंस बैक करके फिर से ऊपर गया है। तो रिटर्न देने में लॉन्ग टर्म में बहुत ही ज़बरदस्त पॉजिटिव रिटर्न रिटर्न दिया है। इसका चले चलता है एन एस ई का ऑफिशियल वेबसाइट पर, बाकी जानकारी वहाँ पर देता हूँ। तो यहाँ का जो डेटा इसको मैं थोड़ा रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि लेटेस्ट डेटा आ जाए। देख सकते हो मैंने रिफ्रेश कर दिया है और उन्नीस सितंबर चार बजे तक का डेटा, नहीं आज चार बजे तक का डेटा, तो क्लोजिंग प्राइस बता ही चुका हूँ सात हज़ार पाँच सौ दो रुपये पचास पैसे का। प्रीवियस क्लोज जो था सात हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपये दस पैसे का था, आज ओपन जो था सात हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये पे हुआ था। और आज का हाई जो लगा सात हज़ार पाँच सौ चौबीस रुपये पैंतालीस पैसे का, लो जो लगा सात हज़ार एक सौ नब्बे रुपये पचानवे पैसे का और क्लोज एडजस्ट प्राइस सात हज़ार चार सौ छियानवे रुपये दस पैसे का है। Fifty two high fifty two low की बात करते हैं तो फिफ्टी टू हाई आपको ग्रीन कलर में दिख रहा होगा जो कि आठ हज़ार पचास रुपये का अट्ठारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को फिफ्टी टू हाई लगा था। फिफ्टी टू लो की बात करें पाँच हज़ार दो सौ बीस रुपये का जो कि सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को लगा था। सिक्योरिटी और Delivery पोजीशन देखते हैं यानी Delivery डेटा देखते हैं तो Delivery डेटा में आप आप देख सकते हो उन्नीस सितंबर यानी आज का चार बजे तक का डेटा था। आज टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ है sixteen lakh forty eight thousand one hundred seventeen quantity की टोटल ट्रेडिंग हुई है, यानी सोलह लाख अड़तालीस हज़ार एक सौ सत्रह क्वांटिटी की टोटल ट्रेडिंग हुई है। और इसमें जो डिलीवरी क्वांटिटी है वो six lakh fifty eight thousand two hundred fourteen quantity की टोटल Delivery हुई है, यानी छः लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ चौदह क्वांटिटी की टोटल Delivery हुई है। और percentage of delivery quantity thirty nine point nine four यानी उनतालीस दशमलव चौरानवे परसेंट की Delivery, ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा की Delivery अच्छी मानी जाती है तो उससे ज़्यादा Delivery तो काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद बात करते हैं इसने जो Dividend दिया है वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोग बता देता हूँ। तो आप दोस्तों इसने जो Dividend दिया तीस जून दो हज़ार बाईस को बीस रुपये पर शेयर का Dividend दिया था। आठ जुलाई दो हज़ार इक्कीस को दस रुपये पर शेयर Dividend दिया था। तीन मार्च दो हज़ार बीस को दस रुपये पर शेयर Dividend दिया था। ग्यारह जुलाई दो हज़ार उन्नीस को छः रुपये पर शेयर Dividend दिया था। पाँच जुलाई दो हज़ार अट्ठारह को चार रुपये पर शेयर Dividend दिया था। तो ये था इसने जो लास्ट पास Dividend दिया था कब देते कितना देते बता चुका हूँ। और इस स्टॉक के बारे जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को दे दी है। लास्ट में डिसीजन आपको लेना है कि आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, स्टॉक को इग्नोर करना है। लास्ट में आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अच्छा, stock market से रिलेटेड हम वीडियो लाते हैं, please friend subscribe bell icon को जरूर प्रेस कीजिएगा। और अगर आपके क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता हूँ, आपके जरूर प्लान करूंगा, आपको एक सजेशन हमारे चैनल को लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। I hope इतने रिक्वेस्ट कर आपने सब्सक्राइब कर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।